हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि ओपन शॉर्टेस्ट पाथ फर्स्ट या OSPF में क्लियर टेक्स्ट ऑथेंटिकेशन को कैसे कॉन्फ़िगर किया जाता है। लास्ट वीडियो में हमने इस क्लियर टेक्स्ट कॉन्फ़िगरेशन के लिए कमांड सिंटैक्स को देखा था, जिसमें हमने इंटरफेस मोड में दो कमांड्स को यूज किया था, जिसमें से एक थी IP OSPF authentication, जिसके यूज से क्लियर टेक्स्ट ऑथेंटिकेशन उस इंटरफेस पे एनेबल होता है, और दूसरी थी IP OSPF authentication hyphen key और उसके बाद की वैल्यू जो कि एक पासवर्ड की तरह एक्ट करता है। और हमें ये कॉन्फ़िगरेशन OSPF के उन सभी राउटर्स के इंटरफेसेस के ऊपर करनी होगी जहां पे आप ऑथेंटिकेशन एनेबल करना चाहते हैं। तो इसके लिए हम वही टोपोलॉजी यूज करेंगे जो हमने OSPF configuration में की है, लेकिन इसमें सिर्फ हम दो राउटर्स यानी कि राउटर A और राउटर B को यूज करेंगे। इन राउटर्स के ऊपर जो IP एड्रेसेस कॉन्फ़िगर्ड हैं वो आपके सामने स्क्रीन के ऊपर है, यानी कि राउटर A के सीरियल 0/0 के ऊपर A class का 10.10.10.1 विद डिफॉल्ट मास्क कॉन्फ़िगर्ड है, जबकि राउटर B के सीरियल 0/1 के ऊपर 10.10.10.2 जो कि उसी रेंज में है विद डिफॉल्ट मास्क कॉन्फ़िगर्ड है। तो इन दो राउटर्स के इन दो इंटरफेसेस को यूज करते हुए हम OSPF में क्लियर टेक्स्ट ऑथेंटिकेशन को कॉन्फ़िगर करते हैं। तो चलिए इसके लिए हम चलते हैं अपने पैकेट ट्रेसर के ऊपर। तो देखिए मैं अपने पैकेट ट्रेसर के ऊपर आ गया और यहाँ पे आके मैं राउटर A को क्लिक करता हूँ और इसके CLI mode में चला जाता हूँ। यहाँ पे मैं एनेबल मोड में जाता हूँ और एक कमांड एंटर करता हूँ शो IP राउट, जिससे कि राउटिंग टेबल इंफॉर्मेशन मेरे सामने आ जाती है। तो देखिए OSPF इस इंटरनेटवर्क में कॉन्फ़िगर्ड है और वो सक्सेसफुली वर्क भी कर रहा है, यानी कि दूसरे राउटर से राउट्स को लर्न भी कर रहा है। इसी तरीके से अब हम राउटर B को क्लिक करते हैं और इसके ऊपर भी CLI mode में जाके एनेबल मोड में जाते हैं और यहाँ पे शो IP राउट कमांड को एंटर करते हैं और इसका राउटिंग टेबल भी देखिए कंप्लीट है, यानी कि हमारा OSPF इस नेटवर्क में सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। चलिए अब जरा हम OSPF clear authentication को कॉन्फ़िगर करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मैं राउटर A के ऊपर जाता हूं और हमने डिसाइड किया था कि इसके सीरियल 0/0 इंटरफेस जो कि राउटर B के सीरियल 0/1 के साथ कनेक्टेड है, इस इंटरफेस के ऊपर हम OSPF clear text authentication को कॉन्फ़िगर करेंगे। तो चलिए ये दोनों इंटरफेसेस के ऊपर हम कुछ कमांड्स को कॉन्फ़िगर करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मैं कॉन्फ़िगरेशन मोड में जाता हूं और इंटरफेस सीरियल 0/0, क्योंकि ये राउटर A है, इसमें जाता हूं और यहाँ पे पहली कमांड लिखता हूँ IP OSPF authentication. तो ऑथेंटिकेशन यहाँ पे हमें पूरा लिखना पड़ेगा, कोई हेल्प काम नहीं आएगी क्योंकि ऑथेंटिकेशन को यूज़ करते हुए हमारी और भी कमांड्स हैं जो इस मोड में यूज़ होती हैं। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है IP OSPF authentication और एंटर की को प्रेस करता हूँ। इसके बाद ऑथेंटिकेशन की देने के लिए दोबारा से IP OSPF authentication और उसके बाद हाइफन और के प्रेस करके टैब प्रेस करता हूँ तो ऑथेंटिकेशन की की ऑप्शन आ गई है। ये authentication key as a password act करेगी, तो आप कुछ भी यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ टाइप करता हूँ JST as a password, तो यही कॉन्फ़िगरेशन हमें दूसरे राउटर के सीरियल 0/1 के ऊपर भी कॉन्फ़िगर करनी होगी। तो मैं यहाँ पे एंटर की को प्रेस करता हूँ और एंटर की को प्रेस करने के बाद मैं कुछ देर के लिए वेट करता हूँ और हो सकता है कि हमारी ये कनेक्टिविटी खत्म हो जाए। तो देखिए आपके सामने मैसेज आया है कि नेबर डाउन, यानी कि नेबर के साथ कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा है क्योंकि वो कुछ रिक्वायरमेंट्स नेबर बनने की पूरी नहीं कर रहा है, और जो रिक्वायरमेंट वो पूरी नहीं कर रहा है वो है ऑथेंटिकेशन की रिक्वायरमेंट। हमने OSPF के कॉन्सेप्ट वीडियोस में भी इस चीज़ को डिस्कस किया था कि OSPF नेबर बनने की कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं और अगर वो रिक्वायरमेंट्स फुलफिल ना हो तो OSPF राउटर्स आपस में कनेक्ट होते हुए भी नेबर्स नहीं बनते हैं या नेबर रिलेशनशिप एस्टेब्लिश नहीं करते हैं। यहाँ पे मैं आपको शो IP राउट कमांड से राउटिंग टेबल दिखा देता हूँ। तो देखिए, क्योंकि ये राउटर बाकी सभी के सभी राउट्स राउटर ए को प्रोवाइड कर रहा था, चाहे वो राउटर सी के राउट्स हों या इसके खुद के राउटर बी के नेटवर्क्स हों। तो चलिए अब जरा राउटर बी के ऊपर जाके भी ये सेम कॉन्फ़िगरेशन करते हैं। उसके लिए मैं राउटर बी को क्लिक करता हूँ। यहाँ पे पैकेट ट्रेसर में हमारे पास ऑप्शन होती है कि हम राउटर को क्लिक करके उसके CLI मोड में चले जाते हैं। अदरवाइज आपको इस राउटर को कंसोल केबल्स के थ्रू या फिर टेलनेट या SSH के थ्रू एक्सेस करना होता है। तो चलिए राउटर बी के कॉन्फ़िगरेशन मोड में जाके इसके इंटरफेस सीरियल 0/1 मोड में जाते हैं, यानी कि इंटरफेस सीरियल 0/1 में इस समय हम पहुंच गए। और यहाँ पे पहली कमांड IP OSPF और पूरा का पूरा ऑथेंटिकेशन वर्ड हमें टाइप करना पड़ेगा। यहाँ पे हमें हेल्प नहीं मिलेगी टैब से। और उसके बाद एंटर की को प्रेस करते हैं। इसके बाद वही सेम पासवर्ड जो हमने राउटर ए में एंटर किया था, जो था JST। तो इसमें से फर्स्ट कमांड ने ऑथेंटिकेशन एनेबल की और सेकंड कमांड ने वो पासवर्ड या कीवर्ड दिया जिसको यूज करके ऑथेंटिकेशन की जाएगी। इसके बाद मैं एंटर की को प्रेस करता हूँ। तो देखिए एक मैं गलती कर गया क्योंकि ऑथेंटिकेशन के आगे मैं की लगाना भूल गया। तो ऑथेंटिकेशन हाइफन की और उसके बाद JST। अब एंटर की को प्रेस करता हूं और देखिए कुछ देर में अब हमारा नेबर रिलेशनशिप दोबारा से एस्टेब्लिश हो जाएगा।
और देखिए OSPF ने नेबर रिलेशनशिप एस्टेब्लिश कर लिया है। और एक बार दोबारा से जाके यहाँ पे हम show IP route command enter करते हैं तो इसका राउटिंग टेबल देखिए कंप्लीट है। राउटर ए को क्लिक करते हैं और यहाँ पे भी शो आईपी राउट कमांड को टाइप करते हैं तो इसका टेबल भी कंप्लीट आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे रनिंग कॉन्फ़िगरेशन देखने के लिए हम show running hyphen config command को टाइप करते हैं और इसके इंटरफेस मोड में देखिए आप सीरियल 00 में आईपी OSPF authentication और की हमें दिखाई दे रही है, यानी कि वो कॉन्फ़िगरेशन जो हमने अभी-अभी कॉन्फ़िगर की है इसके रनिंग कॉन्फ़िगरेशन में आ गई है। क्वेश्चन टाइम, आप मुझे एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए। आप मुझे बताइए कि इस वीडियो में हमने क्लियर टेक्स्ट ऑथेंटिकेशन को एनेबल करने के लिए स्क्रीन पे दी हुई दोनों कमांड्स में से किस कमांड को यूज किया था। आपकी ऑप्शंस हैं ए IP OSPF authentication या फिर B IP OSPF authentication hyphen key और उसके बाद पासवर्ड। आप इस क्वेश्चन का आंसर नेक्स्ट 20 सेकंड्स में जरूर टाइप करें। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि OSPF में क्लियर टेक्स्ट ऑथेंटिकेशन को कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.